हेलो फ्रेंज फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का सोगे थे तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को यह बताने वाला हूँ कि दोस्तों अगर आप एक फोन पे में UPI PIN SET करने के लिए जा रहे हो तो आपके फोन पे में UPI PIN सेट करते समय कुछ इस तरीके का प्रोब्लम आ रहा है जो प्रोब्लम में साफ साफ लिखा हुआ है अनेवल टू सेट UPI PIN का जी हाँ दोस्तों मुझे पता है कि आप इस प्रोब्लम को लेकर काफी ज़्यादा प्रेसान हो चुके हो और आप फोन पे में UPI PIN सेट नहीं कर पा रहे हो और मुझे पता है कि आपने यूटूब पे काफी सारे से वीडियो देखने के बाद आपने मेरे वीडियो पे क्लिक क किये हो तो मैं उमीद करता हूँ कि आप हमारी इस वीडियो पे क्लिक कियो तो आपको हमारी इस वीडियो को देखने के बाद आपके फोन पे में जो अनेवल टू सेट यूपी आई पिन का जो प्रोब्लम है यह 100% हो जाएगा तो चलिए आखिर जानते हैं कि अगर आपके फोन पे में यूपी आई पिन सेट करते समय अनेवल टू सेट यूपी आई पिन का प्रोब्लम आ रहा है तो आप इसे कैसे स्वल्ब कर सकते हैं कैसे ठीक कर सकते हैं और धुबारा से फोन पे में यूपी आई पिन किस तरीके से सेट करता होगे तो इस वीडियो में जानने है अपने mobile के screen पे जी हां दोस्तो आप भी phone पे में UPI pin set करने के लिए जा रहे हो तो इस तरीके का ही problem आ रहा है unable to set UPI pin का तो दोस्तो देखिए इस problem को solve करने के लिए सबसे पहले आप सभी को back चले आना है back आने के बाद आप सभी को अपने phone में phone पे app को open कर लेना है दोस्तो बिल्कुल वीडियो को द्यान से देखिएगा तभी आप सभी को समझ में आएगा तभी आप इस problem को solve कर पाओगे जैसे आप phone पे app को open कीजेगा तो आपके phone पे app open हो जाता है अभी आप सभी को क्या करना है यहां पे आप सभी को दिख रहा होगा दोस्तो आप सभी को अपन तो यहां पे option दिख रहा होगा आपका जो भी bank होगा आपका जीस bank में problem आ रहा है unable to set UPI pin का तो आपको अपने उसी bank की की उपर click कर देना है जैसे ही आप लोग अपने bank की की उपर click करते हो तो यहां पे आप सभी को नीचे की ओर scroll करके आ जाना है नीचे की ओर आईएगा त Link करने के बाद अब ही आप सभी को क्या करना है back चले आना है बैक आने के बाद आप सभी को अपने फोन में सेटिंग open कर लेना है दोस्तों वीडियो को त्यान से किजिए कि देखिये घा तभी आप सभी को समझ में आएगा क्योंकि कि मैं आप लोगों को परिसानिया को में समझ रहा हूं जैसे आप लोग अपने फोन में सेटिंग ओपेन कीजेगा तो यहां पर आप लोगों को ढूंड लेना है दोस्तों एप या तो फिर एप मेनेजमेंट करके दिखेगा क्योंकि हर फोन का सेटिंग अलग-अलग होता है तो हमारे फोन में यहां पे एप लिखा हुआ रहा है तो एप की उपर हम लोग किलिक करेंगे उनके बाद फर्स्ट हमें एप मेनेजमेंट पे किलिक करने के बाद अगर आपके पास सर्च को ऑप्शन आ रहा है तो यहां से इस तवीके से ढूंड लेजिए फोन पे तो दो तो यहां पर आपको की उपर कलिक कर देना है इस्टोरेज उजिस की उपर कलिक करने के बाद यहां पर सभी को क्या करना है इतना काम कर लेने इसे यह पून पर इप्लिकेशन आपको इसे डिलीट कर देना है तो ये phone pay application आपके phone से delete हो जाता है अभी आप सभी को हमारे वीडियो के description में phone pay application का link दिख रहा होगा उनके उपर किलिक करके आप चाहे तो download कर सकते हैं नहीं तो दोबारा से play store open कर लीजिए यहाँ पे search पे click करके यहाँ पे phone पे search कर लीजिए phone pay application आजाता है आपको अपनी phone में इसे install कर लेना है तो दोस्तो इसे install कर लेते हैं जब तक हमारे phone में install हो रहा है तो दोस्तो phone pay app को download करने के बाद आप सभी को back चले आना है back आने के बाद आप सभी को अपने phone में phone pay app को open कर लेना है जैसे ही phone पे app को open कीजेगा तो आपके phone में phone पे app open हो जाता है यहाँ पे आपका जिस number से phone पे account बना हुआ है यहाँ पे का रहा है enter your mobile number तो आपको अपना वही मरसे phone पे account बना हुआ है phone पे का number डालने के बाद यहाँ पे आप सभी को proceed की उपर click कर देना है जैसे आप लोग proceed की उपर click करते हो तो यहाँ पे आपके यहाँ सामने forget password का option आ रहा होगा तो forget password पे click कर लीजिए click कर लेते हो तो नीचे में option देख रहा होगा दोस्तो login with OTP तो आप सभी को login with OTP पे click कर देना है तो आपके number पर 5 digit का जो OTP आएगा OTP automatically यह ले लेता है नहीं लेता है तो आप लोगों को OTP डाल देना है OTP डालने के बाद यहाँ पे आप सभी को die app के उपर use के उपर click कर देना है यहाँ पे permission allow कर देना है यह थोड़ा सा आपका phone पे account loading ले रहा है तो आपको कुछ दिर तक wait करना होगा तो दोस्तो चलिए हमारा आ चुका है तो हम लोग permission को allow कर देते हैं फिर से allow कर देते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से आए तो हम लोग skip कर देते हैं अभी आप सभी के phone में phone पे app open हो जाता है कुछ इस तरीके से यहाँ पे अगर आपका bank account करने का option आ रहा है तो हम लोग इसे skip कर लेते हैं तो दोस्तो यहाँ पे आप सभी को अपने profile के उपर click कर देना है जैसे आप लोग अपने profile के उपर click कर देते हो तो आपको थोड़ा सा wait करना होगा wait करने के बाद आपके सामने कुछ new interface open हो जाता है कुछ इस तरीके का अभी आप सभी को क्या करना है यहाँ पे आप सभी को bank account के उपर click कर देना है जैसे आप लोग bank account के उपर click कर देते हो तो यहाँ पर आप लोगों का जिस भी company में bank है अपना जिस भी खाता है जो भी अपना bank में खाता है तो यहाँ पे आप सभी को अपने bank का नाम डाल देना है तो हमारा uko bank है तो हम लोग अपना uko bank के search कर लेते हैं और अपने bank account की उपर click कर देना है जैसे अपने bank account पे click करते हो यह bank account link कर रहा है या automatically link ले लेता है link कर लेने के बाद यहाँ पे आपके सामने set upi pin को option आ रहा होगा set pin का क्योंकि हमारे pin में reset pin को option आ रहा है तो हम लोग अगर आपके set pin को option आ रहे तो set pin पे click कीजिए हमारे पास reset pin को option आ रहा है तो हम लोग reset pin के उपर click कर देते हैं क्लिक करने के बाद आप अब सभी के सामने का रहा हुआ है दोस्तो, डेविट का टियम का डेटेल, अगर आप अपना आधार कार्ट से जो है फोन पे एकॉन मतलब जो है बना सकती, यूपी आई आई डे बना रहे हैं, यहां पर आप लोगों को आधार का ओप्सें दिखेगा दोस्तों यहां पे किलिक करके अपने आधार कार्ट से भी बना सकते हैं अभी हमारे bank account जो है हमारा Yuko bank है तो हम लोग अपने bank का ATM दे देते हैं तो अगर आपका ATM कार्ट से बन रहा है तो अपने ATM कार्ट का जो details यहां पे डालना है आपका जिस भी bank account का ATM है वही ATM को यहां पे यहां पे आपको थोड़ी सी बात का ध्यान रखना है कि यहां पे अपना ATM details जो डालते हैं यह सही सही डाले तभी आपके सामने यह problem नहीं आएगा unable to set UPI pin का पुछ लोग गलती यह करते हैं कि यहां पे अपने ATM का last का six digit number है वो गलत डाल देते हैं और यहां पे MM by यानि कि अप two extra pirate date है वो भी आपको ध्यान से डालना होगा देखिए दोस्तो मैं आप लोगों को अच्छे तरीके से बता देता हूँ ताकि आप सभी को समझ में आ जाए और आपका जो problem है वो hundred percent solve हो जाए जैसा कि हमारे पास यहां पे हमारा ATM card दिख रहा होगा आपको तो यहां पे zero two or two eight इस तरीके से डाल दीजेगा यह हुआ आपका expiry date है ना ATM card का expiry date यह डाल देना अपने ATM card का last का six digit number यहां पे आपको डाल देना है तो चलिए फटापर से मैं यहां पे अपना जो ATM details डाल देता हूँ आपको भी ध्यान से डाल देना है तो चलिए डाल लेते हैं तो दो आपके सामने जो है प्रोब्लम हो जाए ATM pin डालने के बाद सही वाले टिक यूपर किलिक करना होगा अब यह का रहा है कि दोस्तो set four digit UPI pin आप जो अपना फोन पे का UPI pin set करना चाहते हैं बनाना चाहते हैं आपको अपने अनुसार जो है अपना एक है UPI pin बना लेना है तो हम लोग अपना UPI pin बना लेते हैं डाल लेत हैं उनके बाद यहां पर सही वाले टिक के उपर किलिक कर देना है फिर से आपको कर रहा है confirm four digit UPI pin तो फिर से आप सभी को confirm करने के लिए वही UPI pin डाल लेना है जो अभी अभी आपने बनाया है डाला है UPI pin डालने के बाद सही वाले टिक के उपर किलिक कर देना है इसके उप क्लिक करते हो तो यहां पे आपका दिख रहा होगा यहां पे फोन पे में जो है नेवल अमने 1 पर्संट शुफ हो चुका है। हमारे अमों चलतहों फोन पे में चलकर अभी आपना वाइलन्स बगेरा भी चेक लाइव पूरूप दिखा देते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए बैक चले आते हैं उनके बाद यहां पे चेक वाइलेंस पर किलिक कर देते हैं और यहां पर अपना जो यूपी आई पीन है यहां पर हम लोग डाल देते हैं यूपी आई पिन डालने के बाद सह हो चुका है अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को एक लाइकन चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा आपके मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जय हिन वन्दमात्रम